तो आस परेंगे फ्लेमिंगो बुक से सेप्टर नमबर टू लॉस्ट इस्प्रिंग से सेगेंड नमबर पार्ट तो फार्ष पर्ट कौन से था शाहिप का था ठीक है फार्ष पर्ट था यह वाला सम्टाइम्स आई फाइंड रूपी इन दगर्वेश ठीक है लेगन अभी प जो देख रहे हैं आप इसको भी लाइक करें और कॉमेंट तो बिल्कुल करें अच्छा लगा तो भी करें खराप लगा तो भी करें क्योंकि आपके कॉमेंट से मुझे मॉटिवेट मिलता है ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं क्या है मुकेश इंसिष्ट ऑन बिइंग हिस मेकानिक ही एनाउशिस बोलता ही कि मैं अभी मोट successor मेकानिक बनना चाहता हू किसको बोल रही है मुकेश हमारा जो ए यहा कार्ट के बारे में कुछ पता है और यहाँ पर बोलता है मैं गारी सलाना शिख writes लो टीकार नांट मेरे आखो lovers को के तरफ देखकर कमकर कराद सो दिया कि मैं गारी चलाना सीखूंगा इस ड्रीम कि लूंप लाइक मिरास एमेस्ट दाश्ट ओब स्ट्रेट डैट फिल इस टाउन फिरोजाबाद और उसका जो सपना है ठीक है वो मिरास की तरह है मिरास क्या है मिरास होता है इलूजन ठीक है जैसे कि अगर आप दूर सगर द ओ सब्सक्वार फिरोजाबाद मैं वह सरे लोग हैं जो लोग भृँ में हैं ठीक है रहस्ते में दूल के तरह है झा धूलत अधूल होता है इसी तरह का उन यहां पर क्या बताया दिखिए यहां के लोग जो है बेंगल बनाने में बीजे रहता है और या इट इस शेंटर न इंडिया में से यह रहता है यहां के लिए रहता है और यह बताया गया है कि इस तुरी शायद यहां पर ही बनता होगा ठीक है उसके बाद दीके मुकेश फैमिली इस एमांग देम और यहाँ पर जो काम करता है भट्टी में चूरी बनाने में मुकेश के फैमिली भी उनमें से एक है किसी को शायद पता नहीं होगा कि बच्चा यहाँ पर काम करना एक इलिगल है इतना गर्मी में काम करना इलिगल है वेर दे स्लोग देयर डेलाइट आवर्स यह कहाँ अगर अगर लोग कानून को अगर फोर्स कर दिया जाए एपलाई कर दिया जाता है इनके उपर कि बच्चा यहाँ पर काम नहीं कर सकते कम सकंद बीस हजार से जादा बच्ची यहाँ से निकलेंगे इस बट्टी से इतना बच्चा यहाँ पर काम करता है ठीक है उसके बाद often losing the brightness of their eyes और यहाँ पर जो काम करता है ना असकंदर अंदेकार रूम मेर तो इसी बज़े से धीरे धीरे इनका जो आखों का जो पावर है ना वो कम होता जाता है डे वाई डे मुकेश's eyes beam as he volunteers to take me home और मुकेश के आखों मे में क्या दिखाए दे रहा था चमक दिखाए दे रहा था मुकेश मुझको अपना घर ले कर जाना चाहता था इलिकिका को घर ले कर जाना चाहता था ठीक है विसी proudly says is being rebuilt और यहाँ पर मुकेश बोलता है कि मैंने हमारा नया घर बनाया है ठीक है प्रावडली बोल रहा है यह पर वी वाक डाउन स्टिंकिंग लैंड शॉक्त विद्गर्वेश देखे यह बर बताया गया कि जब में मुकेश के घर में जा रहा था एक गलिया रही से ठीक है गलिया था पतलाच गलिया था चोटा गलिया जा पर गर्वेश से भरा हुआ था पास्थ होंस देट रिमें ह लोग जंगल में एक साथ रहते थे वहाँ पर जाने के बाद मुझे ऐसा लगा कि मैं प्रिमेंवल स्टेट पर आ चुका है इंसें टाइं में आ चुका हूँ ऐसा लिखी का को लगने लगा था ठीक है उसके बाद ही स्टॉफ्स एड दा डूर अप वांसस हाउस एक घर के सामने रुख गया बिंग उबली आईरन डॉर और बैंक्स ए उबली आईरन डॉर विट इस फुट और पेर से क्या किया अन्होंने उजो कम जोर दर्वा जात आयरों डर्वा किया है इन वान पार्ट अपीट थैस्ट वीट डिट ग्रास इस फायरोड स्टॉप ऑबर विशेट से लार्ज भैसल अब सिसलिंग स्पेना स्लिप्स और अंदर जाते ही देखा कि वहाँ पर एक चुला जल रहा था चुला के उदर घास रखा गया था ठीक है और चुला के में डिटरवल स्कार्ट के रखा था यंग ओमेन Iis cooking the evening meal for the whole family फ्रेख मतलब वईग वह इक वह एक यह उन्ग मैनका खाना बना रहा था होल फैमिली के लिए थो आइस फिल्ड विट स्मॉक शी स्माइल्स जो कि उसके आखोस में धुवा जा रहा था फिर भी हमको देखकर वह सी ठीक है वो कौन है जो औरत थी हसी मुझको देखकर लेकिका को देखकर वो था मुकेश का बरा भाई का वाइफ ठीक है शी मुकेश से ज्यूदा नहीं था तो यापर क्या लगता है मुकेश को कि बहुत सोटा है थो इससे क्या पाता चलता है चारील में इसका थोड़ा सा लग रहा है था आप लोग पर सकते हैं कि आप उसके हैं यह रिगान क्यों बढ़र समनक हैं रहा था रहा था और यह इसको संबल रहा था यह daughter-in-law, our husband, Mokesh and their father, ठीक हजबन को Mokesh को और Mokesh को पिताजी को तीन लोगों को संबल रहा था, When the older man enters, older man मतलब Mokesh के पिताजी, Mokesh के पिताजी जब घर में आये, She gently withdraws behind the broken wall, और Mokesh की जो भावी थी, वो एक टूटा-फूटा वाल के पीसे जाकर सिप गई, ठीक है, मतलब इससे क्या पताजी चलता है, कि सनमान देना, और अगर बरे घर में आते हैं, तो सनमान देते हैं, brings her bail, बेल मतलब घुंगट, brings her bail closer to her face, और जो कि उनके पिताजी बहुत बरे थे, सनमान देने के लिए क्या-क्या, घुंगट को अपने फेस, घुंगट से फेस को ढग दिया, ऐसा करते हैं, सनमान के लिए, as custom demands, जो कि एक custom demand है, daughters-in-law must weld their faces before male elders, जो बरे मेल है, उसके सामने अगर आते हैं, तो एक custom है, क्रिस्वेल है, ठीक है, कि उसको घुंगट से अपना फेस को ढखना है, इन दिस केस, the elder is an impoverized bengal maker, और यहाँ पर देखिए, impoverized मतलब बहुती गरीब, जो यहाँ मुकेजी के पिताजी है, वो बहुती गरीब थे, बेंगल मेकर थे, चूरी बनाते थे, अधि एस के बाद बेंगल मेकर का काम किया, धू elier संहे टूँर।व प्रफोर घर तफेल हो गया था घर को करने में शोल हो गया है। दो बाच्चे को पराने में 2 हो गया था। ऑली एस मैंस सो टूव स्थेंट त că्क उटना ही शिखाया उनको जितना सा पता था बैंगल मेंगिंग करकी आट बेंगल मेंगिंग जो जानते थे मुकेश की पिताजी पस उतना ही उनके दो बेटों को सिखाया था उसका देखें इस करम इस डेस्टिनी सेस मुकेश's grandmother और मुकेश के grandmother क्या कहते है कि ये तो करम है ये तो इसका है कि उनके husband का case से उनका husband blind हो चुका था यहाँ पर ग्लास बेंगल बनाते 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 कैसे पोलिशिंग करते करते के उनके पत्ति का case से मतलब आख चला गया था खराफ हो गया था ठीक है वह अंदा हो चुका था काम करते करते can a god-given leanness ever be broken तो यहाँ पर क्या बताता है कि यह झो भगवान दारा उपरवला दारा जो हमको काम सोपा गया है ठीक है क्या वो टोट सकता है कभी यह बेंगल मेकिंग का काम उपरवले ने हमको सोपा है क्या यह कभी टूट सकता है she implies वो बोलता है born in the cast of बेंगल मेकर्स यह हमको हमारा जनम कहा हुआ है बेंगल मेकर्स में ही जनम हुआ है हमारा कास्ट बेंगल मेकर्स ही है they have seen nothing पिंग बाट बैंगल श्रम सिफ क्या दिखाए जनम से बहर कि बैंगल बनाते हुआ ही दिखाए जनम से बना हो जाता है सिर्फ बैंगल मेंकिग ही उन लोगों काता है in the house in the yard in the अब्हुरी और आफाइटर रो और फिरोजाबात के हर इक घली अपको क्या देता है चुली दिखाएगा बैंगली Spirals of मतलब Varieties Spirals of Bengals और कितना तरह का Varieties होता है Bengals में चूरी में ऐसा होता है Sunny Gold Color को होता है Pedigreen, Royal Blue, Pink, Purple Every Color Born Out of Seven Colors of the Rainbow और Rainbow का जो साथ Color है उसको मिला कर जितना Color होता है हर एक Color का यहाँ पर चूरी मिलता है Lie in Mounts in Unamped Yards और भापर जो बीना सजाए एक Mount की तरह रखा परा है कापर फिरोजाबात में उसको मिलता आर पाइल्ड उई पाइल्ड ओन फोर विल्ड हैंकाट्स और भापर हैंकाट्स में लोग लेकर जाता है यह चूरी और गली गली में खीस के ठेला से लेकर जाता है चूरी को किसके लिए बेशने के लिए ठेक है तो क्या करते हैं जो बच्चे होते हैं ठेक है गल्स और बॉइस पीस कोई कट्टा करता है और उन लोगों के जो आखे हैं बच्चों का आखे वो अंदर अंदकार में ज्यादा एड़ास्ट हो जाता है ठेक है बाहर उन लोगा आखे एड़ास्ट हो नहीं पाता है है क्योंकि अंदगर में रहते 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 डार्क में रहते रहते में आंख इस वाइडर्ष्ट भी चाल घ्राब हो जाता है आइस साइट खर्ब हो जाता है ठीक है कि आखोका पावर लोस अलॉस हो जाता है उनका उसके बाद दीखिए शवीता यह यंग गल इने ड्रेप पिंग ड्रेस द्रेब मतलब फेड़ेट और शवीता जो है वह पिंग कलर कि पहना हुआ जिसका कलर थोरब ह खरब हो चुका है, sits alongside an elderly woman, और एक woman के साथ बेटा हुआ है, बहापर, shouldering pieces of glass, और जो glass है, उसको एकेट्ट कर रहा है, glass को बना रहा है, चूरी को, as her hands move mechanically like the tongs of a machine, और इतना जल्दी जल्दी हाथ इतना फास्ट जा रहा था, कि जैसे एक machine काम कर रहा हूँ, ऐसा, I wonder, if she knows the sanctity of the bangles she helps me, मैं मुझे थोरा सा अजिब लगता है, क्या क्या उस लर्की को, ये bangles का, चूरी का मत भेलू पता होगा, इसका purity पता होगा क्या, it symbolizes an Indian woman's shuhak, और लेकी का बोलता है, ये जो चूरी है, ये Indian woman का shuhak को बताता है, ठीक है, चूरी मतलब shuhak, auspiciousness, ठीक है, auspiciousness in marriages, और marriage के लिए शूब माना जाता है, चूरी को, इस लर्की को तब पता लगेगा, जब ये लाल घुमटा इसके सर पर होगा, और इसके हातों में महंदी लगाया होगा, लाल शूरी पैना होगा, हातों में तब उसको जाके पता लगेगा इसका भेलू, शी विल देन बिकाम ए ब्राइट, तब वो एक क्या बन जाएगे, बहुँ बन जाएगे, ठीक है, लाइक दे ओल्ड में बिसाइड हार, वो बिकेम वान मेंनी यर्स अगो, उसके साइड में जो महिला बेटे होई थी, बहुत साल पहले वो एस ब्राइट बहुँ बने थी, शी जी फिल हैसे बेंगल्स ओन हर रिष्ट बड नो लाइट इन रराइस, उसकी हाथों में वो जो महिला थी, उसके हाथों में अभी भी बेंगल्स हैं लेकिन उसके आँखों में अभी चमक नहीं है, और वो कहती है, एक दबगत शेयर भर खाना भी नहीं खाया, शी सेज एक बग भी हमने आज तक पिट भर के खाना नहीं खाया. She has not enjoyed even one full meal in her entire lifetime. तो इसी को देखिए, इंग्लिश में कहा गया है. That's what she has ripped. Her husband, an old man with a flowing beard, says, I know nothing except Bengals. उसके जो husband है, उसके husband एक बोड़ा थे, दारी वाला, ठीक है. वो कहता है कि I know nothing except Bengals. मुझे कुछ नहीं आता है, सिर्फ Bengals बना नाता है. All I have done is my house for a family to live in. मैंने सिर्फ पूरे जिन्दगी में मैंने क्या किया, सिर्फ अपने family के लिए एक घर बनाया है. Hearing him, one wonders if he has a shift, what many have failed in their lifetime. और ये सुनके लिखी का कोई ये थोरा सा wonderful होता है, surprise होता ही कि अच्छा है, लोग, बहुत सारे लोग ऐसे हैं, जो अपने जिन्दगी में एक घर बनाने में फेल हो जाता है. लिकिन इन्होंने कमसरम अपना family के लिए तो घर तो बनाया है, रहने के लिए, he has a rope over his head, कमसरम उसके सर के उपर सत्तो है, the cry of not having money to do anything except carry on the business of making bangles, not even enough to eat rings in every home. देखिए, पैसा नहीं है, खाने के लिए खाना नहीं है, यह जो रोना है, यह रोना हर एक family में आपको मिल जाएगा, कहाँ पर फिरोजाबाद में, the young man echo the lament of their elders, और जो young man है, वो रोता है, यह सब कहते कहते, ठीके, little has moved with time it seems in फिरोजाबाद, और यह फिरोजाबाद में मतल इतने समय तक, आज तक कुछ भी नहीं बतला, ठीके, जैसा का तेसा ही है, years of mind numbing toil have killed all initiative and the ability to trim, यह धीरे धीरे साल गुजरता गया, लेकिन इसके इन लोगों के अंदर जो initiative है, कुछ नया करने का जुनून, मतलब मर सुका है, ठीके, इसके अंदर अभी जान नहीं बचाए क कुछ नया सोचे, कुछ और करना का ट्राइ करे, ऐसा नहीं रहा बाकी, उसके पर दिखे, why not organize yourself into a cooperative, और यहापर लेकी का ने बोला कि, आप लोग एक union क्यों बना नहीं लेते, ठीके, आप एक cooperative, एक organization क्यों नहीं बना लेते, I asked a group of young men who have fallen into the vicious circles of middlemen who trapped their fathers and forefathers, और यहापर ले जो young men को बोलते है, कि जिसने middle men के चंगल में फस गया था, कौन? Fathers और forefathers, जो middle men के चंगल में फस गया था, उनहीं के बेटे young men को, आप लेकी का बोलते है, आप लोग एक organization क्यों नहीं बना लेते, आप union क्यों नहीं बना लेते, आप लोग मिल के, एक union बना सकते है, ठीक ह Even if we get organized, we are the ones who will be hold up by the police, और ये लोग कहता है, अगर हम ऐसा organization बना लेते है, ऐसा union बना लेते है, तो हमारे साथ क्या होगा, पता है, we are the ones, हम होंगे, जो police से पकरा जाएंगे, हम होंगे, जो मारे जाएंगे, beaten, हम होंगे, जिसको जेल, पकर के जेल में डाल दिया जाएगा, illegally, कुछ illegal करने के लिए, ठीक है, dragged into jail for doing something illegal, they say, there is no leader among them, और उन में से एक भी leader नहीं था, no one who could help them see things differently, और उन में से एक भी बेकती नहीं था, जो कुछ थोरस अलग सोचे, ठीक है, their fathers are as tired as they are, उनकी पीताजी जैसे tired हो चुके थे, और बच्चो भी पीताजी की जैसे ही tired हो चुका है, they talk endlessly in a spiral that moves from poverty to apathy to greed and to injustice, और उन लोगों के भीच में सिर्फ एक ही बात चलता रहा था, गरीबी, पस्पारी, injustice, lobe, greed, apathy, इनके बारे में ही सिर्फ बात चीस होता रहता है, तो उठके थोरा सा कुछ नया करें, ठीक है, इनके अंदर ऐसा कुछ जुनन नहीं था, इनके जुनन जो है, मर सुका था, ये लोग सिर्फ एसा ही बाते करता रहता है, क्यम गरीब है, हम लोग, इसा बात ही करता रहता है हर रोज उसके बाद दिखें लिसनिंग टू डेम आई सी टू डिस्टिंग वर्ड और उनको सुनने के बाद मुझे दिखाई दे रहा था कि दो दुनिया थे ठीके दो दुनिया के बरे में मुझे पता लगा वान ऑप दा फैयमिली वर्ड परफ़ोर्व एक चुंत थे रहा कि बाद मुझे लिवली औरकर माजफ फोड़ाल के बाद मउमा मुझे आई लगे जान वाल गराखा करू थे बाद की घạnhzen ता यहार बॉन्ट ऊसा कास्ट में जो उन्हें उन्हें जनम लिया है दा आदर एविसेश सर्कल और दुसरा दुनिया कौछा है दूसरा दुनिया है वो शाहोकार्स मेडिलमेन पूलिसमेन ड़कीपर्स अफ लौ दे बिवरिकर्स एड्मिनिस्टेटिव लोग पॉलिटिशियन् बंच चलन ए अमिर वालो के लिए ठीक है जो सावकार सी सब किश्क्राइब लोगल में आर दूसरा दुनिया ने ये अमिर आलों के लिए ठीक है ये दो दुनिया के बारे में बोल बोला गया है टेके विफूर ऐसे यह और फिक उनको थोड़ा सा समझ में आता है फूरे इस एवेरということ समझ में आता है कि उससे पहले व लोग एकस्प कर लेते उसा से उसका पिता जिए एकस्प कर लिया था पिन लोगर एकस्प लिया था रषा कि तरह यंग यंग बोई यंग लगके भी एक्सेप कर लेता है तीरे-धीरे तुडू एनिफिंग एल्स वूट में टू डेर और कुछ नया करने के लिए जाता है मतलब यह सिस्ट्रेम को डाइरेक्टली सेलेंस करना ठीक है तूडू एनिफिंग एल्स वूट में टू डेर और कुछ नया करना, इसका मतलब यह है कि हम directly system को challenge कर रहा है, middleman को, police को, bureaucrats को challenge कर रहे हैं, और आपको पता है कि challenge करने से क्या होता है, ठीक है, तो देखिए अभी तक अगर आप वीडियो में लगे हैं, तो please वीडियो को like करें, channel को subscribe कर दीजिए, ठीक है, जाधा time नहीं लगत है ही नहीं, ठीक है, when I sense a flash of it in Mukesh, I am scared, और यह सारे बाते जब मुझे Mukesh के सेरे में दिखाई देता है, ठीक है, Mukesh क्या करना चाहता है, कुछ नया करना चाहता है, यह जो sense, ठीक है, यह जो हिम्मत Mukesh में मुझे दिखाई देता है, यह तिक कि मुझे बहुत अच्छा लगता है, ठीक है, I want to be a motor mechanic, he repeats, Mukesh फिर से बलता है कि मुझे motor mechanic बनना है, he will go to Geras, वो गेरेज में जाएगा और सिखेगा, but Geras is a long way from his home, लेकिन Geras उसके घर से बहुत दूर है, और उन्होंने क्या कहा, Mukesh ने कहा, I will walk, मैं जाओंगा, पेदल जाओंगा, he insists, do you also dream of flying a plane, क्या तुमक plane भी उराना का सपना है, plane भी उराना साते हो, he suddenly silent, लेकिन यहाँ पर मुके silent हो जाता है, no, he says, और बोला कि नहीं, staring at the ground, ground के तरफ देखे बोलता है, नहीं, मुझे plane नहीं उराना है, in his small marmar there is an embarrassment and has not yet turned into regret, और यह बोलते ही, बनलब उसके चेहरे में एक शरम सा दिखाई देत है, ठीक है, उसको शरम भी आ रहा था, लेकिन यह शरम अपसोस में नहीं बदला था, ठीक है, जो कि वो बहुत कुछ कुछ करना चाहता था, है, his content to dream of cars that he sees hurtling down the street of his town, यहाँ पर बोला है, content मतलब satisfied, उसके शहर से उसके रस्ते से बहुत सारा गारिया जाते हैं, वो दिखके मतलब वो satisfied थे, ठीक है, उसके टाउन के जो रस्ते हैं, उस रस्ते से वो बहुत कार के जाने का आवाज सुनता है, कार देखता है, यह देख प्लैन्स प्लाइओर फिरोजाबाद, लेकिन फिरोजाबाद के ऊपर से बस थोरा सा ही कुछ ही प्लैन उरता रहता है, ठीक है, जदा नहीं, सिर्फ कुछ ही, तो इसलिए वो कार मेकानी की बनना चाहता है, तो देखिए आपको इस स्टोरी कैसा लगा, उमेदे आपको बह लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंज के साथ शेयर करें और कॉमेंट तो बिल्कुल करें ठेंक्यू सुमास